साथ दीन तक बाट जो होता रहा, परंतु शमुएल गिलगाल में न आया, और लोग उसके पास से इधरुदर होने लगे, तब शाओल ने कहा हुमबली और मेलबली मेरे पास लाओ, तब उसने हुमबली को चढ़ाया, जो ही वह हुमबली को चढ़ा चुका, तो क्या देखता है कि शमुएल आ पहुँचा, और शाओल उससे मिलने और नमस्कार करने को निकला, शमुएल ने पूछा, तुने क्या किया, शाओल ने कहा, जब मैंने देखा कि लोग मेरे पास से इधरुदर हो चले हैं, और तू ठैराय हुए दिनों के भीतर नहीं आया, और पलिष्टी मिकमाश में इकटे हुए हैं, तब मैंने सोचा कि पलिष्टी गिलगाल में मुझ पर कभी आपड़ेंगे, और मैंने यहवा से बिंती भी नहीं की है, सो मैंने अपनी इच्छा न रहते भी होम्बली चड़ाया, शमुएल ने शाओल से कहा, तुने मुर्खता का काम किया है तुने अपने परमिश्वर यहवा की आग्या को नहीं माना, नहीं तो यहवा तेरा राज्य इस्राइलियों के उपर सदा स्थिर रता, परंतु अब तेरा राज्य बना न रहेगा, यहवा ने अपने लिए एक ऐसे पुरुष को ढून लिया है, जो उसके मन के अनुसार है और यहवा ने उसी को अपनी प्रजा पर प्रधान होने को ठेराया है, क्योंकि तुने यहवा की आग्या को नहीं माना, तब शमुएल चल निकला, और गिलगाल से बिन्यमिन के गिबा को गया, और शावल ने अपने साथ के लोगों को गिन कर कोई छह सव पाए, और शावल और उसका पुत्र योनातान, और जो लोग उसके साथ थे, वे बिन्यमिन के गिबा में रहे, और पलिष्टी मिकमाश में डेरे डाले पड़े रहे, और पलिष्टियों की छावनी से नाश करने वाले तीन दल बांध कर निकले, एक दल ने शुवाल नाम देश की ओर फिर के ओपरा का मार गलिया, एक और दल ने मुड कर बेथोरोन का मार गलिया, और एक और दल ने मुड कर उस तेश का मार गलिया, जो सबो इम नाम तराई की ओर जंगल की तरफ है, और इस्राइल के पुरे देश में लोहार कही नहीं मिलता था, क्योंकि पलिष्टियों ने कहा था कि इब्री तलवार वा भाला बनाने नव पाए। इसलिए सब इस्राइली अपने अपने हल की फली और भाले और कुल्हाडी और हंसुआ तेज करने के लिए पलिष्टियों के पास जाते थे। परंतु उनके हंसु फलो की खेती के त्रिशुलो और कुल्हाडीों की धारे और पैनों की नोके ठीक करने के लिए वे रेती रखते थे। सो युद्धे के दिन शाओल और योनातान के साथियों में से किसी के पास न तो तलवार थी और न भाला वे केवल शाओल और उसके पुत्र योनातान के पास रहे। और पलिश्तियों की चवकी के सिपाही निकल कर मिकमाश की घाटी को गए। शमुएल भविश्वक्ता की पहली पुस्तक अध्याई चवदह। एक दिन शाओल के पुत्र योनातान ने अपने पिता से बिना कुछ कहे अपने हातियार ढोने वाले जवान से कहा, आ, हम उस पलिश्तियों की चवकी के पास चले। शाओल तो गिबा के सिरे पर मिग्रोनक में के अनार के पेड के तले टिका हुआ था, और उसके संकी लोग कोई छहसव थे। और एली जो शिलो में यहोवा का याजत था, उसके पुत्र पिनाहास का पोता और इकाबोत के भाई, अही तूप का पुत्र अही यहा भी एपोत पहने हुए संग था, परंतु उन लोगों को मालूम न था कि योनातान चला गया है। उन घाटियों के बीच में जिनमें से होकर योनातान पलिष्टियों की चवकी को जाना चाहता था, दोनों अलंगों पर एक-एक नोकिली चक्टान थी, एक चक्टान का नाम तो बोसेस और दुसरी का नाम सेने था, एक चक्टान तो उत्तर की और मिकमाश के सामने और दुसरी दखिन की और गेबा के सामने खड़ी थी, तब योनातान ने अपने हतियार ढोने वाले जवान से कहा, आ, हम उस खतना ही लोगों की चवकी के पास जाए, क्या जाने, यहोवा हमारी साहेता करे, क्योंकि यहोवा को कुछ रोक नहीं, कि चाहे तो वह बहुत लोगों के द्वारा, चाहे थोड़ों लोगों के द्वारा चुटकारा दे, उसके हतियार ढोने वाले ने उससे कहा, जो कुछ तेरे मन में हो, वही कर, उधर चल, मैं तेरी इच्छा के अनुसार त यो कहे, हमारे आने तक ठेरे रहो, तब तो हम उसी स्थान पर खड़े रहे, और उनके पास न चढ़े, परन्तु यदि वे यह कहे, कि हमारे पास चढ़ाओ, तो हम यह जानकर चढ़े, कि यहोवा उन्हें हमारे साथ कर देगा, हमारे लिए यही चिन नहो, तब उन दोनों अपने को पलिष्टियों की चवकी पर प्रगट किया, तब पलिष्टी कहने लगे, देखो, इबरी लोग उन बिलों में से जहां वे चिप रहे थे, निकले आते हैं, फिर चवकी के लोगों ने योनातान और उसके हतियार ढोने वाले से पुकार के कहा, हमारे पास चढ़ा तब हम तुमको कुछ सिखाएंगे, तब योनातान ने अपने हतियार ढोने वाले से कहा, मेरे पीछे-पीछे चढ़ा, क्योंकि यहवा उन्हें इसराइलियों के हाथ में कर देगा, और योनातान अपने हाथों और पाओ के बल चढ़ गया, और उसका हतियार ढोने वाला भ उसके पीछे पीछे चड़ गया और पलिष्टी योनातान के सामने गिरते गए और उसका हतियार ढोने वाला उसके पीछे पीछे उन्हें मारता गया। यह पहला संहार था जो योनातान और उसके हतियार ढोने वाले से हुआ। उसमें आधे बेगे भुमी में बीस एक पुरुष मारे गए और चावने में और मैदान पर और उन सब लोगों में थर-थरा हट हुई और चवकी वाले और नाश करने वाले भी थर-थराने लगे और भुईडोल भी हुआ और अत्यंत बड़ी थर-थरा हट हुई और बिन्या तब शाओल ने अपने साथ के लोगों से कहा अपनी गिंती करके देखो कि हमारे पास से कौन चला गया है उन्होंने गिनकर देखा कि योनातान और उसका हत्यार ढोने वाला यहा नहीं है तब शाओल ने अहिया से कहा पर्मिश्वर का संदूख इधर ला उस समय तो पर्मेशर का संदूग इसराइलियों के साथ था। शाओल याजक से बाते कर रहा था कि पलिष्टियों की छावनी में उलड अधिक होता गया। तब शाओल ने याजक से कहा अपना हाथ खीच। तब शाओल और उसके संग के सब लोग इकटे होकर लड़ाई में वहां उन्होंने क्या देखा कि एक एक पुरुष के तलवार अपने अपने साथी पर चल रही है और बहुत बड़ा कोलाहल मच रहा है। और जो इबरी पहले की नाईब पलिष्टियों की ओर के थे और उनके साथ चारो ओर से छाओनी में गए थे वे भी शाओल और योनात के संके इस्राइलियों में मिल गए और जितने इस्राइली पुरुष एप्रेम के पहाड़ी देश में छिप गए थे वे भी यह सुनकर की पलिष्टि भागे जाते हैं लड़ाएं में आकर उनका पीछा करने में लग गए तब यहवा ने उस दिन इस्राइलियों को छुट करा दिया और लड़ने वाले बेतावेन की परली और तक चले गए परंतु इस्राइली पुरुष उस दिन तक तंग हुए क्योंकि शावुल ने उन लोगों को शपत धराकर कहा शापित हो वह जो सांज से पहले कुछ खाए इसी रिती मैं अपने शत्रों से पल्टा ले रि होचे जहां भूमी पर मधु पढ़ा हुआ था जब लोग वन में आये तब क्या देखा कि मधु टपक रहा है तो भी शपत के डर के मारे कोई अपना हाथ अपने मुह तक न ले गया परंतु योनातान ने अपने पिता को लोगों को शपत धराते न सुना था इसलिए उसने अपने हाथ की छड़ी की नोक बढ़ा कर मधु के छत्ते में डुबाया और अपना हाथ अपने मुह तक लगाया तब उसकी आखों में जोती आई तब लोगों में से एक मनुष्य ने कहा तेरे पिता ने लोगों को दुढ़ता से शपत धरा के कहा शापित हो वह जो आज और लोग ठके मायन दे थे योनातान ने कहा मेरे पिता ने लोगों को कश्ट दिया है देखो मैंने इस मधु को थोड़ा सा चखा और मुझे आखों से कैसा सूजने लगा यदि आज लोग अपने शत्रू की लूट से जिसे उन्होंने पाया मनमाना खाते तो कितना अच्छ होता अभी तो बहुत पलिष्टी मारे नहीं गए उस दिन वे मिकमाश से लेकर अया लोन तक पलिष्टियों को मारते गए और लोग बहुत ही ठक गए सो वे लूट पर लूट तूटे और भेड बकरी और गाय बैल और बच्छे लेकर भूमी पर मारके उनका मास लोहु समेत खाने लगे जब इसका समाचार शाओल को मिला कि लोग लहु समेत मास खाकर यहवा के विरुद्ध पाप करते हैं तब उसने उनसे कहा तुमने तो विश्पास खात किया है अभी एक बड़ा पत्थर मेरे पास लुड़का दो फिर शाओल ने कहा लोगों के बीच में इधर उधर फिरके उनसे कहो कि अपना अपना बैल और भेड शाओल के पास ले आओ और वही बली करके खाओ और लोहु समेत खाकर यहवा के विरुद्ध पाप न करो तब सब लोगों ने उसी रात अपना अपना बैल ले जाकर वही बली किया तब शाओल ने यहवा के लिए एक वेदी बनाए वह तो पहली वेदी है जो उसने यहवा के लिए बनवाई थी फिर शाओल ने कहा हम इसी रात को पलिष्टियों का पीछा करके उन्हें भोर तक लूटते रहे और उनमें से एक मनुश को भी जिवित न छोड़े उन्होंने कहा जो कुछ तुझे अच्छा लगे वही कर परन्तु याजक ने कहा हम इधर परमिश्वर के समीपाए तब शाओल ने परमिश्वर से पुछवाया कि क्या मैं पलिष्टियों का पीछा करू क्या तु उन्हें इस्राइल के हाथ में कर देगा परन्तु उसे उस दिन कुछ उत्तर न मिला तब शाओल ने कहा हे प्रजा के मुख्य लोगों इधर आकर बूजो और देखो कि आज पाप किस प्रकार से हुआ है क्योंकि इस्राइल के छुडाने वाले यहवा के जिवन की शपत यदि वह पाप मेरे पुत्र योनातान से हुआ हो तब ही निश्चे वह मार डाला जाए तब उसने सारे इस्राइलियों से कहा तुम एक ओर हो और मैं और मेरा पुत्र योनातान दुसरी ओर होंगे लोगों ने शाओल से कहा जो कुछ तुझे अच्छा लगे वही कर तब शाओल ने यहवा से कहा हे इस्राइल के परमिश्वर सत्य बात पता तब चिठ्थी योना और शाओल के नाम पर निकली और प्रजा बजगे फिर शाओल ने कहा मेरे और मेरे पुत्र योनातान के नाम पर चिठ्थी डालो तब चिठ्थी योनातान के नाम पर निकली तब शाओल ने योनातान से कहा मुझे बता कि तुने क्या किया है योनातान ने बताया और उसने कहा मैंने अपने हाथ की छड़ी की नोक से थोड़ा सा मधु चक तुलिया है और देख मुझे मरना है। शावल ने कहा परमिश्वर ऐसा ही करे वरन इससे भी अधीक करे। हे योनातान तू निश्चे मारा जाएगा। परन्तु लोगोंने शावल से कहा क्या योनातान मारा ज क्योंकि आज के दिन उसने परमिश्वर के साथ होकर काम किया है। तब प्रजा के लोगोंने योनातान को बचा लिया और वह मारा न गया। तब शावल पलिष्टियों का पीछा छोड़कर लड़ गया। और पलिष्टी भी अपने स्थान को चले गया। जब शावल इस्र जारोर के सब शत्रों से और सोबा के राजाओं से लड़ा और जहां जहां वह जाता वहां जै पाता था। फिर उसने वीर्ता करके अमालेकियों को जीता और इस्रालियों को लूटने वालों के हाथ से छुडाया। शाउल के पुत्र योनातान, ईश्वी और मलकीश थे और उसकी दो बेटियों के नाम ये थे बड़ी का नाम तो मेरवा और छोटी का नाम मिकल था और शाउल की स्त्री का नाम अही नुआम था जो अही मास की बेटी थी और उसके प्रधान सेनापती का नाम अबनेर था जो श शावल के चचा नेर का पुत्र था और शावल का पिता कीश था और अबनेर का पिता नेर अबियल का पुत्र था और शावल जिवन भर पलिष्टियों के संग्राम करता रहा जब जब शावल को कोई वीर वा अच्छा योद्धा दिखाए पड़ा तब तब उसने उसे अपने पास रख लिया. शमुवेल भविश्वक्ता की पहली पुस्तक अध्याय पंद रह. शमुवेल ने शावूल से कहा, यहवा ने अपनी प्रजा इसराल पर राज्य करने के लिए तेरा अभिशेक करने को मुझे भेजा था. इसलिए अब यहवा की बाते सुन ले. सिनौ का यहवा यह कहता है कि मुझे चेत आता है कि अमालेकियों ने इस्राइलियों से क्या किया, और जब इस्राइली मिस्र से आ रहे थे, तब उन्होंने मर्ग में उनका सामना किया. इसलिए अब तु जाकर अमालेकियों को मार और जो कुछ उनका है उसे बिना कोमलता किये सत्यानाश कर. क्या पुरुष, क्या स्त्री, क्या बच्चा, क्या दूत्प्युवा, क्या गाय, क्या बयल, क्या भेडवक्री, क्या उंट, क्या गधा, सब को मार डाल. तब शाउल ने लोगों को बुलाकर इकटा किया, और उन्हें तलाईम में गिना, और वे दो लाख प्यादे, और दस हजार यहुदी पुरुष भी थे. तब शाउल ने अमालेक नगर के पास चाकर एक नाले में घात को बिठाया, और शाउल ने केनियों से कहा कि वहां से हटो, अमालेकियों के मध्यमे से निकल जाओ, कहीं ऐसा न हो कि मैं उनके साथ तुमारा भी अंतकर डालो, क्योंकि तुमने सब इस्राइलियों पर उनके म अमालेकियों के मध्यमे से निकल गए, तब शाउल ने हविला से लेकर शूर तक जो मिसर के सामने है, अमालेकियों को मारा, और उनके राजा अगाख को जिवित पकड़ा, और उसकी सब प्रजा को तलवार से सत्यानाश कर डाला, परंतु अगाख पर और अच्छी से अच् मेमनों और जो कुछ अच्छा था उन पर शाउल और उसकी प्रजाने कोमलता की, और उन्हें सत्यानाश करना न चाहा, परंतु जो कुछ तुछ और निकमा था, उसको उन्होंने सत्यानाश किया, तब परमिश्वर का यह वच्चन शमुएल के पास पहुचा, कि मैं शाउल को राजा बना के पचताता हूं, क्योंकि उसने मेरे पीछे चलना छोड़ दिया, और मेरी आज्यों का पालन नहीं किया, तब शमुएल का क्रोध भड़का, और वह रात भर यहवा की दोहाई देता रहा, बिहान को जब शमुएल शाउल से भेट करने के लिए सबेरे उठा तब शमुएल को यह बताया गया कि शाउल करमेल को आया था, और अपनी लिए एक निशानी खड़ी की, और घूमकर गिलगाल को चला गया है, तब शमुएल शाउल के पास गया, और शाउल ने उससे कहा, तुझे यहवा की ओर से आशिश मिले, मैंने यहवा की आग्या और गाय बयलो का यह बंबाना जो मुझे सुनाई देता है, यह क्यो हो रहा है, शाउल ने कहा, वे तो अमालिकियों के यहां से आये है, अर्थात, प्रजा के लोगों ने अच्छी से अच्छी भेड़वकरियों और गाय बयलो को तेरे परमिश्वर यहवा के लिए बली कर करने को छोड़ दिया है, और बाकी सब को हमने सत्यानाश कर दिया है, तब शमुएल ने शाउल से कहा, ठहर जा, और जो बात यहवा ने आज रात को मुझे से कही है, वहां मैं तुझको बताता हूँ, उसने कहा, कह दे, शमुएल ने कहा, जब तु अपनी दुश्टी में छोटा था, तब क्या तु इसराइली गोतरियों का प्रधान नो हो गया, और क्या यहवा ने इसराल पर राज्य करने को तिरा अभिशेक नहीं किया, और यहवा ने तुझे यात्रा करने की आग्या दी, और कहा, जाकर उन पापी अमालेकियों को सत्यानाश कर, और जब तक वे मिटन जाए तब तक उनसे लड़ता रहा। फिर तुने किसलिए यहवा की बात टाल कर लूट पर तूट के वह काम किया जो यहवा की दुरुष्टी में बुरा है। शाओल ने शमुएल से कहा निसंदेह मैंने यहवा की बात मान कर जिधर यहवा ने मुझे भेजा उधर चला और अमालेकियों के राजा को ले आया हूं। अमालेकियों को सत्यानाश किया है। परंतु प्रजा के लोग लूट में से भेडबकरियों और गाय बैलों अर्थात सत्यानाश होने की उत्तम-उत्तम वस्तों को गिलगाल में तेरे परमिश्वर यहवा के लिए बली चढ़ाने को ले आये है। शमुएल ने कहा, क्या यहोवा होम बलियों और मेल बलियों से उत्ना प्रसन्न होता है, जितना कि अपनी बात के मानने जाने से प्रसन्न होता है। सुन, मानना तो बली चढ़ाने से और कान लगाना मेंधो की चर्वी से उत्तम है। देख, बलवा करना और भावी कहने वालों से पूछना एक ही समान पाप है। और हट करना मूर्तों और गुरोधेवताओं की पूजा के तुल्य है। तुने जो यहवा की बात को तुछ जाना, इसलिए उसने तुझे राजा होने के लिए तुछ जाना है। शाओल ने शमूवल से कहा, मैंने पाप किया है। मैं तो अपनी प्रजा के लोगों का भहेमान कर और उनकी बात सुनकर यहवा की आग्या और तेरी बातों का उल्हं परंतु अब मेरे पाप को ख्षमा कर और मेरे साथ लटा कि मैं यहोवा को दंडवत करूँ। तब शमुयल ने उससे कहा आज यहोवा ने इस्राइल के राज को फाड़ कर तुझ से छीन लिया और तेरे एक पड़ोसी को जो तुझ से अच्छा है दे दिया है और जो इस्राइल का बलमूल है वहाँ न तो जुट बोलता और न पचताता है क्योंकि वहाँ मनुष्य नहीं क्योंकि पचता है उसने कहा मैंने तो पाप किया है तो भी मेरी प्रजा के पुरुनियों और इस्राइल के सामने मेरा आदर कर और मेरे साथ लवट कि मैं तेरे परमिश्वर यहोवा को दंडवत करूँ तब समुयल लवट कर शावल के पीछे गया और शावल ने यहोवा को दंडवत की। तब शावल ने कहा हमालिकियों के राजा अगाग को मेरे पास ले आओ। तब अगाग आनंद के साथ यह कहता हुआ उसके पास गया के निश्चे मृत्यू का दुख जाता रहा। शमुएल ने कहा जैसे स्त्रिया तेरी तलवार से निर्वश हुई है वैसे ही तेरी माता स्त्रियों में निर्वश होगी। तब शमुएल ने अगाग को गिलगाल में यहा के सामने टुकड़े टुकड़े किया। तब शमुएल रामा को चला गया। और यहोवा शावल को इसरायल का राजा बना कर पचता था। इसरायल के पास भेजता हूँ, क्योंकि मैंने उसके पुत्रों में से एक को राजा होने के लिए चुना है। और जिसको मैं तुझे बताऊंगा उसी का मेरी और से अभिशेक करना। तब शमुएल ने यहोवा के कहने के अनुसार किया और बैतलहेम को गया। उस नगर के पुर्णिये धर्थराते हुए उससे मिलने को गये। और कहने लगे क्या तु मित्रभाव से आया है कि नहीं। उसने कहा हां मित्रभाव से आया हूँ। मैं यहोवा के लिए यग्य करने को आया हूँ। तुम अपने अपने को पवित्र करके मेरे साथ यग्य में आओ। तब उसने ईशे और उसके पुत्रों को पवित्र करके यग्य में आने का न्योटा दिया। जब वे आये तब उसने एलियाप पर दुष्टी करके सोचा कि निश्च जो यहोवा के सामने है वही उसका अभिशिक्त होगा। परंतु यहोवा ने शमुए से कहा न तो उसके रूप पर दुष्टी कर और न उसके डिल की उचाई पर क्योंकि मैंने उसे अयोगी जाना ह क्योंकि यहोवा का देखना मनुश्य कासा नहीं है मनुश्य तो बाहर का रूप देखता है परंतु यहोवा के दुष्टी मन पर रहती है तब इशे ने अभिनादाप को बुलाकर शमुएल के सामने भेजा और उसने कहा यहोवा ने इसको भी नहीं चुना फिर इशे ने सामने भेजा और उसने कहा यहोवा ने इसको भी नहीं चुना क्योंकि इशे ने अपने साथ पुत्रों को शमुएल के सामने भेजा था और शमुएल इशे से कहता गया यहोवा ने इन्हें नहीं चुना तब शमुएल ने इशे से कहा क्या सब लड़के आ गये वह बोला न क्योंकि जब तक वह यहां न आये तब तक हम खाने को न बैठेंगे। तब वह उसे बुलाकर भीतर ले आया। उसके तो लाली जलकती थी और उसकी आखे सुन्दर उसका रूप सुडोल था। तब यहवा ने कहा उठकर इसका अभिशेक कर यही है। तब शमुवेल ने अप उस दिन से लेकर भविश को यहवा का आत्मा दाउत पर बल से उतरता रहा। तब शमुवेल उठकर रामा को चला गया। और यहवा का आत्मा शावल पर से उठकर और यहवा की ओर से एक दुष्ट आत्मा उसे घबराने लगा। और शावल के करमचारियों ने उससे कहा पर्मिशुर की ओर से एक दुष्ट आत्मा तुझे घबराता है। हमारा प्रभू अपने कर्मचारियों को जो उपस्तित है आग्या दे कि वे किसी अच्छे विना बजाने वालों को ढूंड के ले आए। और जब जब पर्मिशुर की ओर से दुष्ट आत्मा तुझ पर देखो और उसे मेरे पास लाओ। तब एक जवान ने उत्तर दे के कहा सुन मैंने बैथलहेमी ईशे के एक पुत्र को देखा जो विना बजाना जानता है। और वह वीर योद्धा भी है और बात करने में बुद्धिमान और रुपवान भी है और यहवा उसके साथ है। अपने पुत्र दाओद को जो भेडबकरियों के साथ रहता है मेरे पास भेज दे। तब इशे ने रोटी से लदा हुआ एक गधा और कुपवा भर दाखमधू और बकरी का एक बच्चा लेकर अपने पुत्र दाओद के हाथ से शाओल के पास भेज दिया। और दाओद श शाओल के पास चाकर उसके सामने उपस्तित रहने लगा और शाओल उससे बहुत पीती करने लगा और वह उसका हत्यार ढोने वाला हो गया। तब शाओल ने इशे के पास कहला भेजा कि दाओद को मेरे सामने उपस्तित रहने दे। क्योंकि मैं उससे बहुत प्रसन्न और जब जब परमिशुर की ओर से वह आत्मा शाउल पर चढ़ता था, तब तब दाउद वीना लेकर बजाता और शाउल चैन पाकर अच्छा हो जाता था, और वह दुष्टा आत्मा उसमें से हट जाता था। शमुवेल भुष्वक्ता की पहली पुस्तक अध्याय सत्रह अब पलिष्टियों ने युद्ध के लिए अपनी सेनाओं को इकठा किया, और यहुदा देश के सोको में एक साथ होकर सोको और अजेका के बीच एपे सदमीप में डेरा डाले, और शाउल और इस्रायली पुरुषों ने भी एकठी होकर एला नाम तराय में डेरे डाले, और युद्ध के लिए पलिष्टियों के विरुध पांती बांधी, पलिष्टि तो एक और के पहाड़ पर और इस्रायली दुसरी और के पहाड़ पर खड़े थे, और दोनों के बीच तरायी थी, तब पलिष्टियों की छाउनी में से एक वीर गोलियत नाम निकला, जो गतनगर का था, और उसके डील की लंबाई छहाथ एक वित्ता थी, उसके सीर पर पीतल का टोक था, और वह एक पत्थर का जिलम पहने हुए था, जिसका तौल पाच अजार शेक्यल पीतल का था, उसकी टांगों पर पीतल के कवच थे, और उसके कंधों के बीच बर्ची बंदी थी, उसके भाले की छड जुलाहे के डोंगी के समान थी, और उस भाले का फल छहसो शक्यल लोहे का था, और बड़ी ढालिये हुए एक जन उसके आगे-आगे चलता था, वह आ होकर इस्राइली पांतियों को ललकार के बोला, तुमने यहां आकर लड़ाई के लिए क्यों पांती बांदी है, क्या मैं पलिष्टी नहीं हूँ और तुम शाओल के अधीन नहीं हो, अपने में से एक पुरुष को चुनो, कि वहां मेरे पास उतर आए, यदि वहां अधीन होकर हमारी सेवा करनी पड़ेगी, फिर वह पलिष्टी बोला, मैं आज के दिन इस्राइली पांतियों को ललकारता हूँ, किसी पुरुष को मेरे पास भेजो, कि हम एक दूसरे से लड़े, उस पलिष्टी की इन बातों को सुनकर शाओल और समस्त इस्राइलीों का म कच्चा हो गया, और वे अत्यनत डर गये, दाओद तो यहुदा के बैतलहेम के उस एपराती पुरुष का पुत्र था, जिसका नाम ईशे था, और उसके आठ पुत्र थे, और वह पुरुष शाओल के दिनों में बुढ़ा और निर्बल हो गया था, ईशे के तीन बड़े पुत्र शाओल के पीछ होकर लड़ने को गये थे, और उसके तीन पुत्र के नाम जो लड़ने को गये थे, यह यह थे, अर्थात जेश्ट का नाम अलियाब, दुसरे का अभिनादाब और तिसरे का शम्मा था, और सबसे छोटा दाओद था, और तीनों बड़े पुत्र द आया जाया करता था, वह पलिष्टी तो चालिस दिन तक सवेरे और सांज को निकट चाकर खड़ा हुआ करता था, और इशे ने अपने पुत्र दाओद से कहा, यह एपा भर चबैना और ये दस रूटिया लेकर चावनी में अपने भायों के पास दवड़ जा, और पनीर के ये दस टिकिया उनके सहस्त्रपती के लिए ले जा, और अपने भायों का कुशल देखकर उनकी कोई चिनानी ले आ, शावल और वे भाई और समस्त इस्राइली पुरुष एला नाम तराई में पलिष्टियों से लड़ रहे थे, और दाओद सुभ़ को सबेरे उठ, सेना रन भुमी को जा रही थी, और संग्राम के लिए ललका रही थी, उसी समय वह गाडियों के पड़ाव पर पहुँचा, तब इस्राइलीों और पलिष्टियों ने अपनी अपनी सेना आमने सामने करके पांती बांधी, और दाओद अपनी सामगरी सामान के रखने वाले के हाथ में छोड़कर रन भुमी को दवड़ा, और अपने भायों के पास चाकर उनका कुशल क्षेम पूछा, वह उनके साथ बाते करही रहा था कि पलिष्टियों की पांतियों में से वह वीर अर्थात गतवासी गुलियात नाम वह पलिष्टियोधा चढ़ाया, और पहले कीसी बाते कहने लगा, और दाउद ने उन्हें सुना, उस पुरुष को देखकर सब इस्राइली अत्यंत भैखाकर उसके सामने से भागे, फिर इस्राइली पुरुष कहने लगे, क्या, तुमने उस पुरुष को देखा है, जो चढ़ा आ रहा है, निश्चे वह इस्राइल के घराने को इस्राइल में स्वतंत्र कर देगा, तब दाउद ने उन पुरुषों से जो उसके आसपास खड़े थे, पूछा, कि जो उस पलिष्ट्य को मार के इस्राइलों की नामधराय दूर करेगा, उसके लिए क्या किया जाएगा, वह खतना रहित पलिष्टी, तो क्य है कि जीवित परमिशुर की सेना को ललकारे, तब लोगों ने उससे वही बाते कही, अर्थात यहां कि जो कोई उससे मारेगा, उससे ऐसा-ऐसा किया जाएगा, जब दाउद उन मनुशों से बाते कर रहा था, तब उसका बड़ा भाई अलियाब सुन रहा था, और किसके पास छोड़ाया है, तेरा अभिमान और तेरे मन की बुराई मुझे मालूम है, तू तो लढ़ाई देखने के लिए यहां आया है, दाउद ने कहा, मैंने अब क्या किया है, वह तो नीरी बात थी, तब उसने उसके पास से मुहफेर के दुसरे के सनमुख होकर वैसी ह पाते कही, और लोगों ने उसे पहली की नाई उत्तर दिया, जब दाउद की बातों की चर्चा हुई, तब शाओल को भी सुनाई गई, और उसने उसे बुलवा भीजा, तब दाउद ने शाओल से कहा, किसी मनुष्य का मन उसके कारण कच्चा न हो, तेरा दास जाकर उस प पलिष्ति के विरुद्ध नहीं युद्ध कर सकता, क्योंकि तू तो लड़का ही है, और वह लड़कपन ही से योद्धा है, दाउद ने शाओल से कहा, तेरा दास अपने पिता की भेड़ बक्रिया चराता था, और जब कोई सिहं वा भालू जुंड में से मेमना उठा ले तब मैंने उसका पीछा करके उसे मारा और मेमने को उसके मुह से छुडाया, और जब उसने मुझ पर चढ़ाई की, तब मैंने उसके केश को पकड़ कर उसे मार ढाला, तेरे दास ने सीहं और भालू दोनों को मार ढाला, और वह खतना रहित पलिष्ति उनके समान हो क्योंकि उसने जिवित परमेश्वर की सेना को ललका रहा है। फिर दाउद ने कहा यहवा जिसने मुझे सिहं और भालू दोनों के पंजे से बचाया है, वह मुझे उस पलिष्टि के हाथ से भी बचाएगा। शाउद ने दाउद से कहा, जा, यहवा तेरे साथ रहे। तब शाउद ने अपने वस्तर दाउद को पहनाये, और पीतल का टोप उसके सिर पर रख दिया, और जिलम उसको पहनाया, और दाउद से उसकी तलवार वस्तर के उपर कसी, और चलने का यतने किया। उसने तो उनको नपरखा था। इसलिए दाउद ने शाओल से कहा इन्हें पहने हुए मुझसे चला नहीं जाता क्योंकि मैंने नहीं परखा और दाउद ने उन्हें उतार दिया। तब उसने अपनी लाठी हाथ में ले नाले में से पाच चिकने पत्थर छाट कर अपनी चरवाही की धैली अर्थात अपने जोले में रखे और अपना गोफन हाथ में लेकर पलिष्टी के निकट चला और पलिष्टी चलते चलते दाउद के निकट पहुचने लगा और जो ज उसकी बड़ी धाल लिये था, वह उसके आगे-ागे चला। जब पलिष्टी ने दुरुष्टी करके दाउद को देखा, वह उसे तुछ जाना, क्योंकि वह लड़का ही था, और उसके मुख पर लाली जलकती थी, और वह सुन्दर था। तब पलिष्टी ने दाउद से कहा, क्या मैं कुत्ता हूँ, कि तु लाठी लेकर मेरे पास आता है। तब पलिष्टी अपने देवताओ के नाम लेकर दाउद को कोशने लगा। फिर पलिष्टी ने दाउद से कहा, मेरे पास आ, मैं तेरा मास आकाश के पक्षियों और वन प सिनाओ के यहोवा के नाम से तेरे पास आता हूँ, जो इसराइली सिना का परमिश्वर है, उसी को तुने ललका रहे। आज के दिन यहोवा तुझको मेरे हाथ में कर देगा, और मैं तुझको मारूंगा, और तेरा सीर तेरे धड़ से अलग करूंगा, और मैं आज के दिन पल और यहां समस्त मंदली जान लेंगी कि यहोवा तलवार वा भाले के द्वारा जैवन्त नहीं करता। इसलिए कि संग्राम तो यहोवा का है और वही तुम्हें वारे हाथ में कर देगा। जब पलिष्टी उठकर दाउद का सामना करने के लिए निकटाया तब दाउद सेना की ओर पलिष्टी का सामना करने के लिए फूर्ती से दड़ा। फिर दाउद ने अपनी थैली में हाथ डाल कर उसमें से एक पथर निकाला और उसे गोफन में रखकर पलिष्टी के माथे प और वह भूमी पर मुह के बल गिर पड़ा। यो दाउद ने पलिष्टी पर गोफन और एक ही पत्थर के द्वारा प्रबल होकर उसे मार डाला। परंतु दाउद के हाथ में तलवार न थी। तब दाउद दोड़कर पलिष्टी के ऊपर खड़ा हुआ और उसकी तलवार पक मर गया पलिष्टी भाग गये। इस पर इस्राइली और यहुदी पुरुष ललकार उठे और गत और एक्रोन से फाटको तक पलिष्टियों का पीछा करते गये। और घायल पलिष्टी शारेम के मारग में और गत और एक्रोन तक किरते गये। तब इस्राइली पलिष्टि अपने डेरे में धर लिया। जब शाओल ने दाउद को उस पलिष्टी का सामना करने के लिए जाते देखा, तब उसने अपनी सेनापती अबनेर से पुछा, हे अबनेर, वह जवान किसका पुत्र है। अबनेर ने कहा, हे राजा, तेरे जीवन की शपत मैं नहीं जानता। राजा ने कहा, तू पूछले कि वह जवान किसका पुत्र है। जब दाउद पलिष्टी को मार कर लवटा, तब अबनेर ने उसे पलिष्टी का सेर हाथ में लिया। हुए शाओल के सामने पहुचाया। शाओल ने उसे पुछा, हे जवान, तू किसका पुत्र है। दाउद ने कहा, मैं तो तेरे दास बैतलहेमी इशे का पुत्र हूँ। शम्वेल भोईश्वक्ता की पहली पुस्तक अध्याय अठारा है। शम्वेल भोईश्वक्ता की पहली पुस्तक अध्याय अठारा है। जब वह शाओल से बाते कर चुका, तब योनातान का मन दाउद पर ऐसा लग गया कि योनातान उसे अपने प्रान के बराबर प्यार करने लगा। और उस तिन से शाओल ने उसे अपने पास रखा। और पिता के घर को फिर लवटने न दिया। तब योनातन ने दाउद से वाचा बांदी, क्योंकि वह उसको अपने प्रान से बराबर प्यार करता था। और योनातन ने अपना बागा जो वह स्वयम पहने था, उतार कर अपने वस्त्र समेत दाउद को दे दिया। परन अपनी तलवार और धनुष्ट और कटिबंद भी उसको दे दिया, और जहा कई शाओल दाउद को भेजता था, वहां वह जाकर बुद्धिमानी के साथ काम करता था, और शाओल ने उसे युद्धाव का प्रधान नियुक्ते किया, और समस्त प्रजा के लोग और शाओल के कर्मचार उससे प्रसन्न थे, जब दाउद उस पलिष्टी को मार कर लवटाता था, और वे सब लोग भी आ रहे थे, तब सब इस्राइली नगरों से स्त्रियों ने निकल कर, डफ और तिकोंने बाज ले हुए, आनंद के साथ गाती और नाचती हुई, शाओल राजा के स्वागत में निकली, और वे स्त्रिया नाचती हुई, एक दूसरी के साथ यह गाती गई, कि शाओल ने तो हजारों को, परंतु दाउद ने लाखों को मारा है, तब शाओल अती क्रोधित हुआ, और वह बात उसको बुरी लगी, और वह कहने लगा, उन्होंने दाउद के लिए तो की है, तब उस दिन से भविश्य में शाओल दाउद की ताक में लगा रहा, दूसरे दिन, परमिश्र की ओर से एक दुष्ट आत्मा शाओल पर बल से उत्रा, और वह अपने घर के भीतर नबूद करने लगा, दाउद पती दिन की नाई अपने हाथ से बजा रहा था, और श शाओल अपने हाथ में अपना भाला लिये हुए था, तब शाओल ने यह सोच कर कि मैं ऐसा मारूंगा कि भाला दाउद को बेथ कर भीत में धस जाए, भाले को चलाया, परंतु दाउद उसके सामने से दो बार हट गया, और शाओल दाउद से डरा करता था, क्योंकि यहवा दाउद के साथ था, और शाओल के पास से अलग हो गया था, शाओल ने उसको अपने पास से अलग करके सहस्तरपती किया, और वह प्रजा के सामने आया जाया करता था, और दाउद अपनी समस्त चाल में बुद्धिमानी दिखाता था, और यहवा उसके साथ साथ था, और ज समस्त लोग दाउद से प्रेम रखते थे क्योंकि वह उनके देखते आया जाया करता था और शाउल ने यह सोच कर कि मेरा हाथ नहीं बरन पलिष्टियों ही का हाथ दाउद पर पड़े उसने कहा सुन मैं अपनी बड़ी बेटी मेरब को तुझे बैहा दूंगा इतना कर कि शाउल से कहा मैं क्या हूं और मेरा जीवन क्या है और इस्राल में मेरे पिता का कुल क्या है कि मैं राजा का दामाध हो जाऊं जब समय आ गया कि शाउल की बेटी मेरब दाउद से ब्याही जाए तब वह महोलाई अद्रियल से ब्याही गई और शाउल की बेटी मीकल प्रिती रखने लगी और जब इस बात का समाचार शाउल को मिला तब वह प्रसन्न हुआ शाउल तो सोचता था कि वह उसके लिए फंदा हो और पलिष्टियों का हाथ उस पर पड़े और शाउल ने दाउज से कहा अब की बार तो तु अवश ही मेरा दामाद हो जाएगा फिर शाउल ने अपने करमचारियों को अग्या दी कि दाउज से छिपकर ऐसी बाते करो कि सुन राजा तुछ से प्रसन्न है और उसके सब करमचारी भी तुछ से प्रेम रखते है इसलिए अब तु राजा का दामाद हो तब शाउल के करमचारियों ने दाउज से ऐसी ही बाते क परंतु दाउद ने कहा मैं तो निर्धन और तुच्छ मनश हूँ फिर क्या तुम्हारी दुष्टी में राजा का दामाद होना छूटी बात है। जब उसके करमचारियों ने दाउद को ये बाते बताई तब वह राजा का दामाद होने को प्रसन्न हुआ। राजा को गिनगिन कर दी गई। इसलिए कि वह राजा का दामाद हो जाए। और शाओल ने अपनी बेटी मीकल को उसे ब्याह दिया। जब शाओल ने देखा और निश्चे किया कि यहवा दाउद के साथ है और मेरी बेटी मीकल उससे प्रेम रखती है तब शाओल दाउद से और भी डर गया। और शाओल सदा के लिए दाउद का बैरी बन गया। फिर पलिष्टियों के प्रधान निकलाए। और जब जब व शम्वैल भोईश्वक्ता की पहली पुस्तक आध्याय उननिस। और शाओल ने अपने पुत्र योनातन और अपने सब करमचारियों से दाउद को मार डालने की चर्चा की। परन्तु शाउल का पुत्र योनातन दाउद से बहुत प्रसन्न था, और योनातन ने दाउद को बताया कि मेरा पिता तुझे मरवा डालना चाहता है, इसलिए तु बिहान को सावधान रहना, और किसी गुपतस्थान में बैठा हुआ चिपा रहना, और मैं मैदान में जहां तु होगा, वहां जाकर अपने पिता के पास खड़ा होकर उससे तेरी चर्चा कुरूंगा, और यदि मुझे कुछ मालुम हो, तो तुझे बताऊंगा, और योनातन ने अपने पिता शाउल से दाउद की प्रसन्सा करके उससे कहा, कि हे राजा, अप अपने दास दाउद का अपराध ही न हो, क्योंकि उसने तेरा कुछ अपराध नहीं किया, बरन उसके सब काम तेरे बहुत ही हितके है, उसने अपने प्रान पर खेल कर उस पलिष्टी को मार डाला, और यहवा ने समस्त इस्राइलियों की बड़ी जय कराई, इससे देखकर तू आनंदित हुआ था, और तू दाउद को अकारन मार कर निर्दोष के खुन का पापी क्यों बने, तब शाउद ने योनातन की बात मान कर यह शपत खाई, कि यहवा के जिवन की शपत, दाउद मार डाला न जाएगा, तब योनातन ने दाउद को बुलवा कर ये समस्त बाते उसको बताई, फिर योनातन दाउद को शाउद के पास ले गया, और वह पहले किनाई उसके सामने रहने लगा, तब फिर लडाई होने लगी, और दाउद जाकर पलिष्टियों से लड़ा, और उन्हें बड़ी मार से मारा, और वे उसके सामने से भाग गय, और जब शावल हाथ में भाला ले हुए घर में बैठा था और दावद हाथ से बजा रहा था तब यहवा की ओर से एक दुष्ट आत्मा शावल पर चढ़ा और शावल ने चाहा कि दावद को ऐसा मारे कि भाला उसे बेथते हुए भीत में धस जाए, परंतु दावद शावल के सामने स अईसा हट गया कि भाला जाकर भीती में धस गया, और दावद भागा और उस रात को बज गया, और शावल ने दावद के घर पर दूत इसलिए भेजे कि वे उसकी घात में रहे और बिहान को उसे मार डाले, तब दावद की स्त्री मिकल ने उसे यह कह कर जताया कि यदी खिडकी से उतार दिया, और वह भाग कर बच निकला, तब मिकल ने ग्रुह देवताओं को ले चारपाई पर लिटाया, और बक्रियों के रोय की तकिया उसके सिरहाने पर रख कर उनको वस्त्र उड़ दिया, जब शावल ने दावद को पकड़ लाने के लिए दूत भेजे तब वह बोली वह तो बिमार है, तब शावल ने दूतों को दावद के देखने के लिए भेजा, और कहा उसे चारपाई समेत मेरे पास लाओ, कि मैं उसे मार डालू, तब जब दूत भीतर गए, तब क्या देखते है कि चारपाई पर ग्रुह देवता पड़े है, और सिरहा जाने पर बक्रियों के रोए की तकिया है, सो शावल ने मिकल से कहा, तुने मुझे ऐसा धोका क्यो दिया, तुने मेरे शत्रु को ऐसा क्यो जाने दिया, कि वह बच निकला है, मिकल ने शावल से कहा, उसने मुझे कहा कि मुझे जाने दे, मैं तुझे क्यो मार डालू, और दाउद भाग कर बच निकला, और रामा में शमुएल के पास नहुचकर, जो कुछ शाउल ने उससे किया था, सब उससे कह सुनाया। तब वह और शमुएल जाकर नबायोत में रहने लगे। जब शाउल को इसका समाचार मिला कि दाउद रामा में के, नबायोत में है तब शाउल ने दाउद के पकड़ लाने के लिए दूत भेजे। और जब शाउल के दूतों ने नबियों के दल को नबूत करते हुए और शमुएल को उनकी प्रधानता करते हुए देखा, तब परमिश्वर का आत्मा उन पर चढ़ा और वे भी नबूत करने लगे। इसका समाचार पाकर शाउल ने और दूत भेजे और वे भी नबूत कर गड़े पर जो सेकु में है पहुचकर पूचने लगा कि शमुएल और दावुद कहां है, किसे ने कहा वे तो रामा के नबायोत में हैं, तब वह उधर रामा के नबायोत को चला और परमिश्वर का आत्मा उस पर भी चढ़ा और वह रामा के नबायोत को पहुचने तक बूध करने लगा और भूमी पर गिरकर दिन और रात नंगा पड़ा रहा, इस कारण से यह कहां हो चली कि क्या शावुल भी नबियों में से हैं, शमुएल भहुच वक्ता की पहली पुस्तक अध्याय पीस, फिर दावुद रामा के नबायोत से भागा और योनातन के पास जा कर कहने लगा, मैंने क्या किया है, मुझसे क्या पाप हुआ, मैंने तेरे पिता की दुष्टी में ऐसा कौन सा अपरात किया है, कि वह मेरे प्रान की खोज में रहता है। उसने उससे कहा, ऐसी बात नहीं है, तू मारा न जाएगा, सुन, मेरा पिता तुझको बिना जता न तो कोई बड़ा काम करता है और न कोई छोटा। फिर वह ऐसी बात क्यों मुझसे चिपाएगा। ऐसी कोई बात नहीं है। फिर दाउद ने शपत खाकर कहा तेरा पिता निश्चे जानता है कि तेरे अनुग्रह की दुष्टी मुझ पर है। और वह सोचता होगा कि योनात योनातन इस बात को जानने न पाए। ऐसा न हो कि वह खेदित हो जाए। परंतु यहवा के जीवन की शपत और तेरे ही जीवन की शपत। निसंदेह मेरे और वृत्यु के बीच डगी भर का अंतर है। योनातन ने दाउद से कहा जो कुछ तेरा जी चाहे वही मैं तेरे ल भुजन करू परंतु तू मुझे बिदा कर और मैं परसो सांच तक मैदान में चिपा रहोंगा। यदि तेरा पिता मेरी कुछ चिंता करे तो कहना कि दाउद में अपने नगर वैतलहेम को शिगर हो जाने के लिए मुझ से बिंती करके चुप्टी माँगी है। क्योंकि वह उसके समस्त कूल के लिए वार्शीक यग्य है। यदि वह यो कहे कि अच्छा तब तो तेरे दास के लिए कुर्शल होगा। परंतु यदि उसका क्रोध बहुत भड़क उठे तो जान लेना कि उसने बुराई ठानी है। और तू अपने दास से कुरुपा का व्यवभार कर क्योंकि तूने यहवा की शपत खिला कर अपने दास को अपने साथ वाचा बंधाई है। परंतु यदि मुझसे कुछ अपराध हुआ हो तो तू आप मुझे मार डाल। तू मुझे अपने पिता के पास क्यों पहुचाए। योनातन ने कहा ऐसी बात कभी न होगी। यदि मैं निश्च जानता कि मेरे पिता ने तुझसे बुराई करनी ठानी है, तो क्या मैं तुझको न बताता। दाउद ने योनातन से कहा, यदि तेरा पिता तुझको कठोर उत्तर दे, तो कौन मुझे बताएगा। योनातन ने दाउद से कहा, चल। हम मैदान को निकल और वे दोनों मैदान की ओर चले गए। तब योनातन दाउद से कहने लगा, इस्रायल के परमिश्वर यहो की शापत, जब मैं कल वा परसो इसी समय अपने पिता का बहेत पाऊं, तब यदि दाउद की भलाई देखू, तो क्या मैं उसी समय तेरे पास दूद भेज कर तु मुझे विदान न करू कि तू कुशल के साथ चला जाए, तो यहोवा योनातन से ऐसा ही परन इससे भी अधिक करे। और यहोवा तेरे साथ वैसा ही रहे, जैसा वह मेरे पिता के साथ रहा। और नकेवल जब तक मैं जीवित रहूं, तब तक मुझ पर यहोवा किसी कृपा अईसा करना कि मैं न मरूं, परन्तु मेरे घराने पर से भी अपनी कृपा दुष्टी कभी न हटाना, बरन जब यहोवा दाउत के हर एक शत्रू को पूत्वी पर से नाश कर चुकेगा, तब भी अईसा न करना, इस प्रकार योनातन ने दाउत के घराने से यह कह कर वाचा खिलाए, क्योंकि वह उससे अपने प्रान के बरावर प्रेम रखता था, तब योनातन ने उससे कहा, कल नया चांद होंगा, और तेरी चिंता की जाएगी, क्योंकि तेरी कुरसी खाली रहेगी, और तू तीन दिन के बीतने पर तुरंत आना, और उस थान पर जाकर जहां त तू उस काम के दिन छिपा था, अर्थात एजल नाम पत्थर के पास रहना, जब मैं अपनी अलंग मानो अपने किसी ठहराय हुए चिंता पर तीन तीर चलाऊंगा, फिर मैं अपने तहलुए छोकरे को यह कहकर भेजूगा, कि जाकर तीरों को ढून लेया, यदि मैं उस छो यहवा की जून की शपत तेरे लिए कुशल को छोड़ और कुछ न होगा, परंतु यदि मैं छोकरे से यो कहूं कि सुन, तीर उधर तेरे उस अलंग पर है, तो तू चला जाना, क्योंकि यहवा ने तुझे विदा किया है, और उस पात की उशे जिसकी चर्चा मैंने और त बैठा, राजा तो पहले की नाई अपने उस आसन पर बैठा, जो भीत के पास था, और योनातन खड़ा हुआ, और अबनेर शावल के निकट बैठा, परंतु दावत का स्थान खाली रहा, उस दिन तो शावल यह सोच कर चुप रहा, कि इसका कोई न कोई कारण होगा, वह अशुद्ध होगा, कि निसंदेह शुद्ध न होगा, फिर नए चांद के दुसरे दिन को दावत का स्थान खाली रहा, और शावल ने अपने पुत्र योनातन से पूछा, क्या कारण है, कि इशे का पुत्र न तो कल भोजन पर आया था, और न आज ही आया है, योनातन ने शावल से कहा, दावुद ने बेफलहेम जाने के लिए मुझसे बिंती करके चुट्टी मांगे, और कहा, मुझे जाने दे, क्योंकि उस नगर में हमारे कुल का यग्य है, और मेरे भाई ने मुझको वहां उपस्तित होने की आग्या दिये है, और अब यदि मुझ पर तेरे अनुग्रह की तुरुष्टी हो, तो मुझे जाने दे, कि मैं अपने भाईयों से भेट कर आओ, किसी कारण वहां राजा की मेज पर नहीं आया, तब शावल का कोप योनातन पर भड़क उठा, और उसने उससे कहा, हे कुटिला राजद्रोही के पुत्र, क्या मैं नहीं जा निश्च का पुत्र भूमी पर जिवित रहेगा, तब तक न तो तू और न तेरा राज्य स्थिर रहेगा, इसलिए अभी जाकर उसे मेरे पास ला, क्योंकि निश्च वहां मार डाला जाएगा, योनातन ने अपने पिता शावल को उत्तर देकर उससे कहा, वहां क्यों मारा दालना ठाना है, तब योनातन क्रोध से जलता हुआ मेच पर से उठ कया, और महिने के दुसरे दिन को भोजन न किया, क्योंकि वहां बहुत खेदित था, इसलिए कि उसके पिता ने दावुद का अनादर किया था, पिहान को योनातन एक छोटा लड़का संग लिये हुए, म मैं चलाओंगा, उन्हें धून लिया, छोकरा दड़ता ही था, कि उसने एक तीर उसके परे चलाया, जब छोकरा, योनातन के चलाये तीर के स्थान पर पहुचा, तब योनातन ने उसके पीछे से पुकार के कहा, तीर तो तेरी परली ओर है, फिर योनातन ने छोकरे के के अपने स्वामी के पास ले आया। इसका भेद छोकरा तो कुछ न जानता था। केवल योनातन और दाउद उस बात को जानते थे। और योनातन ने अपने हतियार अपने छोकरे को दे कर कहा जा इन्हें नगर को पहुँचा। एक दूसरे को चूमा और एक दूसरे के साथ रोए परन्तु दाउद का रोना अधीक था। तब योनातन ने दाउद से कहा कुछल से चला जा। क्योंकि हम दोनों ने एक दूसरे से यह कहके यहवा के नाम की शपत खाई है कि यहवा मेरे और तेरे मध्य और मेरे और तेरे व शमुएल भहुश्वक्ता की पहली पुस्तक अध्याए 21 और दाउद नोप को अहिमले की याजक के पास आया और अहिमले की दाउद से भेट करने को धर-थराता हुआ निकला और उससे पूछा क्या कारण है कि तू अक्यला है और तेरे साथ कोई नहीं दाउद ने अहिमले की याजक से कहा राजा ने मुझे एक काम करने के लिए आग्या दे कर मुझे कहा जिस काम को मैं तुझे भेजता हूँ और जो आग्या मैं तुझे देता हूँ वह किसी पर प्रगड न होने पाए और मैंने जवानों को फलाने स्थान पर जाने को समझाया अब तेरे हाथ में क्या है? पांच रूटी, वो जो कुछ मिले, उसे मेरे हाथ मिले। याजक ने दाउद से कहा, मेरे पास साधरन रूटी तो कुछ नहीं, केवल पवित्र रूटी है। इतना हो कि वे जवान स्तिरियों से अलग रहे हूं। दाउद ने याजक को उत्तर दे कर उससे कहा, सच है कि हम तीन दिन से स्तिरियों से अलग है। फिर जब मैं निकलाया, तब तो जवानों के बरतन पवित्र थे। यद्देपी यात्रा साधरन है, तो आज उनके बरतन अवश्य ही पवित्र होगे। तब याजक ने उसको पव पवित्र रोटी दी, क्योंकि दुस्ती रोटी वहां न थी, केवल भेट की रोटी थी, जो यहवा के सन्मुक से उठाई गई थी, कि उसके उठा लेने के दिन गरम रोटी रखी जाए। उसी दिन वहां दो एग नाम शावल का एक कर्मचारी यहवा के आगे रुका हुआ वहां एदोमी और शावल के चर्वाहों का मुखिया था। फिर दाउद ने अहिमलेक से पूछा, क्या यहां तेरे पास कोई भाला वा तलवार नहीं है? क्योंकि मुझे राजा के काम की ऐसी जल्दी थी, कि मैं न तो अपनी तलवार साथ लाया हूँ और न अपना कोई हाथियार ही लाया। याजक ने कहा, हाँ, पलिष्टी गोलियात जिसे तुने एला तराए में घात किया, उसकी तलवार कपड़े में लपेटी हुई, एपो चोड़ और कोई यहाँ नहीं है। दाउद बोला, उसके तुल्य कोई नहीं, वही मुझे दे। तब दाउद चला, और उसी दिन शावल के ड़के मारे भाग कर गत के राजा आकिश के पास गया, और आकिश के करमचारियों ने आकिश से कहा, क्या वह उस देश का राजा द दाउद नहीं है, क्या लोगों ने उसी के विशे नाचते नाचते एक दूसरे के साथ यह गाना न गाया था, कि शावल ने हजारों को और दाउद ने लाखों को मारा है। दाउद ने ये बाते अपने मन में रखी, और गत के राजा आकिश से अत्यंत डर गया, तब वह उ सामने दूसरी चाल चली, और उनके हाथ में पढ़कर बढ़धा अर्थात पागल बन गया, और फाटक के किवाडों पर लकीरे खीचते और अपनी लार दाढ़ी पर बहने लगा, तब आकिश ने अपने करमचारियों से कहा, देखो वह जन तो बावला है, तुम उसे मेरे पास क्यों लाए हो, क्या मेरे पास बावलों की कुछ घटी है, कि तुम उनको मेरे सामने बावलापन करने के लिए लाए हो, क्या ऐसा जन मेरे भहन में आने पाएगा? शम्वेल भाविशवक्ता की पहली पुस्तक अध्याए 22 और दावद वहाँ से चला, और अदुल्लाम की गूफा में पहुँचकर बच गया, और यह सुनकर उसके भाई परन उसके पिता का समस्ता घराना वहाँ उसके पास गया, और जितने संकट में पड़े थे और जितने कुरुणी थे और जितने उदास थे वे सब उसके पास इकटे हुए और वह उनका प्रधान हुआ और कोई चार सो पुरुष उसके साथ हो गए वहां से दाउद ने मौवाप के मिस्पे को जाकर मौवाप के राजा से कहा मेरे पिता को अपने पास तब तक आकर रहने दो जब तक कि मैं न जानू की परमिश्वर मेरे लिए क्या करेगा और वह उनको मौवाप के राजा के सन्मूख ले गया और जब तक दाउद उस गढ़ में रहा तब तक वे उसके पास रहे फिर गाद नाम एक नभी ने दाउद से कहा इस गढ़ में मत रह चल यहुदा के देश में जा और दाउद चल कर हेरेत के बन में गया तब शाओल ने सुना की दाउद और उसके संग्यों का पता लग गया है उस समय शाओल गिबा के उचिस्थान पर एक जहु के पेड के तले हाथ में अपना भाला लिये हुए बैठा था और उसके सब करमचारी उसके आसपास खड़े थे तब शाओल अपने करमचारीों से जो उसके आसपास खड़े थे कहने लगा हे बन्यामिनियों सुनो क्या ईशे का पुत्र तुमको सभों को खेत और दाक की बारिया देगा क्या वहाँ तुम सभों को सहस्त्रपती और शत्तपती करेगा तुम सभों ने मेरे विरुद्ध क्यो राजद्रोह की गोश्टी की है और जब मेरे पुत्र ने ईशे के पुत्र से वाचा बान थी तब किसी ने मुझ पर प्रगट नहीं किया और तुम में से किसी ने मेरे लिए शोकित होकर मुझ पर प्रगट नहीं किया कि मेरे पुत्र ने मेरे करमचारियों को मेरे विरुद्ध ऐसा घात लगाने को उभारा है जैसा आज के दिन है तब एदोमी दो एग ने जो शावल के सेवकों के उपर ठैराया गया था उत्तर उसने उसके लिए यहवा से पूछा और उसे भोजन वस्तु दी और पलिष्टी गुलियत की तलवार भी दी और राजा ने अहीतुप के पुत्र अहिमलेक याजक को और उसके पिता के समस्त घराने को अर्थात नोप के रहने वाले याजकों को बुलवा भेजा और जब व यह अहीतुप के पुत्र सुन वह बोला हे प्रभु क्या आज्या है शावल ने उससे पूछा क्या कारण है कि तू और ईशे के पुत्र दोनोंने मेरे विरुद्ध राजद्रोह की गोश्टी की है तूने उसे रूटी और तलवार दी और उसके लिए परमिश्वर से वह तो राजा का दामाद है और तेरी राज सभा में उपस्तीत हुआ करता और तेरे परिवार में पतिष्टीत है क्या मैंने आज ही उसके लिए परमिश्वर से पूछना आरंभ किया है वह मुझ से दूर रहे राजा न तो अपने दास पर ऐसा कोई दोश लगाए न मेरे पिता के समस्त घराने पर क्योंकि तेरा दास इन सब बखेडों के विशे कुछ भी नहीं जानता राजा ने कहा हे अहिमलेक तू और तेरे पिता का समस्त घराना निश्च मार डाला जाएगा फिर राजा ने उन पहिरों से जो उसके आसपास खड़े थे आग्या दी कि पर भी मुझ पर प्रगट नहीं किया परन्तु राजा के सेवक यहवा के याजकों को मारने के लिए हाथ बढ़ाना न चाहते थे तब राजा ने दो एग से कहा तू मुढ कर याजकों को मार डाल तब एदोमी दो एग ने मुढ कर याजकों को मारा और उस दिन सनी वाला ए और बालबच्चों और दोत्पियों और बैलों गद्धों और भेडबक्रियों समय तलवार से मारा। परन्तु अहीतुप के पुत्र अहीमलेक का अब्यातार नाम एक पुत्र बच निकला। और दाउद के पास भाग गया। तब अब्यातार ने दाउद को बताया कि शाओल यहवा के याजकों को वद किया है। और दाउद ने ब्यातार से कहा, जिस तिन एदोमी दो एग वहां था, उसी दिन मैंने जान लिया कि वहां निश्चय शावल को बताएगा। तेरे पिता के समस्त घराने के मारे जाने का कारण मैं ही हुआ। इसलिए तु मेरे साथ नीडर पहली पुस्तक अध्याए तेईस। शम्वेल भाविश्वक्ता की पहली पुस्तक अध्याए तेईस। और दाउद को यह समाचार मिला कि पलिष्टी लोग कीला नगर से युद्ध कर रहे हैं और खली हानों को लूट रहे हैं। तब दाउद ने यहवा से पूछा कि क्या मैं जाकर पलिष्टियों को मारू। यहवा ने दाउद से कहा जा और पलिष्टियों को मार के कीला को बचा। परंतु दाउद के जनों ने उससे कहा हम तो इस यहुदा देश में भी डरते रहते हैं। यदि हम कीला जाकर पलिष्टियों की सेना का सामना करें तो क्या इसलिए दाउद अपने जनों को संग लेकर किला को गया, और पलिष्तियों से लड़कर उसने पृष्यों को हाथ लाया, और उन्हें बड़ी मार से मारा. यो दाउद ने कीला के निवासियों को बचाया। अब अहिमलेक का पुत्र अब्यातार दाउद के पास कीला को भाग गया था। तब हाथ में एपोध लिये हुए गया था। तब शाउद को यह समाचार मिला कि दाउद कीला को गया है और शाउद ने कहा परमिश्वर ने उसे मेरे हाथ में कर दिया है वह तो फाटक और बेड़े वाले नगर में घूस कर बंद हो गया है। तब शाउद ने अपनी सारी सेना को लड़ाई के लिए बुलवाया कि किला को जाकर दाउद और उसके जनों को घेर ले। तब दाउद ने जान लिया कि शाउद मेरी हानी की युक्ति कर रहा है। इसलिए उसने अब्यातार याजक से कहा एपोध को निपट लेया। तब दाउद ने कहा हे इसराईल के परमेश्वर यहुआ तेरे दास ने निश्च सुना है कि शाउद मेरे कारण कीला नगर नाश करने को आना चाहता। क्या कीला के लोग मुझे उसके वश्में कर देंगे। क्या जैसे तेरे दास ने सुना है वैसे ही शाउद आएगा हे इसराईल के परमेश्वर यहुआ अपने दास को यह बता। यहुआ ने कहा हाँ वह आएगा। फिर दाउद में पूछा क्या किला के लोग मुझे और मेरे जनों को शाउद के वश्में कर देंगे। यहुआ ने कहा हाँ वे कर देंगे। तब दाउद और उसके जन जो आया गया कि दाउद किला से निकल भागा है तब उसने वहां जाने की मनसा छोड़ दी तब दाउद तो जंगल के गड़ों में रहने लगा और पहाडी देश के जीप नाम जंगल में रहा और शाउल उसे प्रतिदीन ढूंता रहा परंतु परमिश्वर ने उसे उसके हाथ मे न पढ़ने दिया और दाउद ने जान लिया कि शाउल मेरे प्राण की खोज में निकला है और दाउद जीप नाम जंगल के होरेश नाम स्थान में था कि शाउल का पुत्र योनातान उठकर उसके पास होरेश में गया और परमिश्वर की चर्चा करके उसको धाड़स दिला उसने उससे कहा मत डर क्योंकि तू मेरे पिता शाउल के हाथ में न पड़ेगा और तू ही इसराल का राजा होगा और मैं तेरे नीचे हूँगा और इस बात को मेरा पिता शाउल भी जानता है। तब उन दोनोंने यहवा की शपत खाकर आपस में वाचा बांदी। तब दाउद होरेश में रहा और योनातान अपने घर चला गया। तब जीपी लोग गिबा में शाउल के पास जाकर कहने लगे। दाउद तो हमारे पास होरेश के गड़ों में अर्थात उस हकिला नाम पहाडी में चिपा रहता है जो यशिमुन के दखिन की ओर है। इसलिए अब ही राजा तेरी जो इच्छा आने की है तो आ और उसको राजा के हाथ में पकड़वा देना हमारा काम होगा। शावल ने कहा यहवा की आशिश तुम पर हो क्योंकि तुमने मुझे दया दिखाई है। तुम चल कर और भी निश्चे कर लो और देख भाल कर जान लो और उसके अड़े का पता लगा लो और बूझी की उसको वहां किसने देखा है क्योंकि किसीने मुझ से कहा है कि वह उस स्थानों को देख देख कर पहिचानों तब निश्चे करके मेरे पास लवटाना और मैं तुम्हारे साथ चलूँगा और यदि वह उस देश में कही भी हो तो मैं उसे यहुदा के हजारों में से ढून निकालूँगा तब वे चल कर शावल के पहले जीप को गए आमोन नाम जंगल में चला गया था, जो अरावा में यशिमोन के दख्खिन की ओर है। तब शावल अपने जनों को साथ लेकर उसकी खोज में गया। इसका समाचार पाकर दाूद परुद पर्वत पर से उतर कर आमोन जंगल में रहने लगा। यह सुन शावल ने माओन जं पहार की दूसरी ओर जा रहा था और दाउद शाओल के डर के मारे जल्दी जा रहा था और शाओल अपने जनों समेत दाउद और उसके जनों को पकड़ने के लिए घेरा बनाना चाहता था कि एक दूत ने शाओल के पास आकर कहा फूर्ति से चला आ क्योंकि पलिष्टियों ने देश पर चढ़ाई की है यह सुनकर शाओल दाउद का पीछा छोड़कर पलिष्टियों का सामना करने को चला इस कारण उस्थान का नाम सेलाह हमहल कोत पड़ा वहां से दाउद चढ़क एन गदी के गड़ों में रहने लगा शमुवेल भवश्वक्ता की पहली पुस्तक अध्याई 24 जब शाओल पलिष्टियों का पीछा करके लटा तब उसको यह समाचार मिला कि दाउद एन गदी के जंगल में है तब शाओल समस्त इस्राइलियों में से तीन हजार को छाट क पर दाउद और उसके जनों को बनेल बकरों की चट्टानों पर खोजने गया जब वह मारगपर के भेड़ शालों के पास पहुँचा जहां एक गुफा थी तब शाओल दिशा फिरने को उसके भीतर गया और उसी गुफा के कोनों में दाउद और उसके जन बैठे हुए थे तब दाउद के जनों ने उससे कहा सुन आज वही दिन है जिसके विशय यहवा ने तुझसे कहा था कि मैं तेरे शत्रु को तेरे हाथ में सौब दूँगा कि तू उससे मनमाना बरताओ कर ले तब दाउद ने उठकर शाउल के बागे की छोर को चिप कर काट लिया इसके पीछे दाउद शाउल के बागे की छोर काटने से पचताया और अपने जनों से कहने लगा यहवा न करे कि मैं अपने प्रभु से जो यहवा का अभिशिक्त है ऐसा काम करू कि उस पर हाथ क्योंकि वह यहवा का अभिशिक्त है ऐसी बाते कहकर दाउद ने अपने जनों को गुड के लगाई और उन्हें शाउल की हानी करने को उठने न दिया फिर शाउल उठकर गुफा से निकला और अपना मार गलिया उसके पीछे दाउद भी उठकर गुफा से निकला और और सिर जुका कर दंडवत किया और दाउद ने शाउल से कहा जो मुनुष कहते है कि दाउद तेरी हानी करना चाहता है उनकी तू क्यों सुनता है देख आज तूने अपनी आँखों से देखा है कि यहवा ने आज गुफा में तुझे मेरे हाथ सौब दिया था और किसी किस अपने प्रभू पर हाथ न चलाऊँगा क्योंकि वह यहवा का अभिशिक्त है फिर है मेरे पिता देख अपने बागी की छोर मेरे हाथ में देख मैंने तेरे बागी की छोर को काट ली परंतु तुझे घात न किया इससे निश्चे करके जान ले कि मेरे मन में कोई का सोच नहीं है और मैंने तेरा कुछ अपराद नहीं किया परंतु तु मेरे प्रान लेने को मानो उसका आहेर करता रहता है यहवा मेरा और तेरा न्याय करे और यहवा तुझ से मेरा पल्टा ले परंतु मेरा हाथ तुझ पर न उठेगा प्राचिनों के नितिवच्चन के अनुसार दुष्टता दुष्टों से होती है, परंतु मेरा हाथ तुझ पर न उठेगा। इस्रायल का राजा किसका पीछा करने को निकला है, और किसके पीछे पड़ा है, एक मरे कुत्ते की पीछे, एक पिस्टू की पीछे, इसलिए यहोवा न्याई होकर मेरा तेरा विचार करे, और विचार करके सेरा मुकदमा लड़े, और न्याय करके मुझे तेरे हाथ से बचा दाओद शाओल से ये बाते कही चुका था कि शाओल ने कहा हे मेरे बेटे दाओद क्या यह तेरा बोल है तब शाओल चिला कर रोने लगा फिर उसने दाओद से कहा तु मुझसे अधीक धर्मी है तुने तो मेरे साथ भलाई की है परंतु मैंने तेरे साथ बुराई की और अब यहवा ने मुझे तेरे हाथ के कर दिया था, तब तुने मुझे घात न किया। भला क्या कोई मनुष्य अपने शत्रु को पाकर कुशल से जाने देता है। इसलिए जो तुने आज मेरे साथ किया है, इसका अच्छा बदला यहवा तुझे दे। और अब मुझे मालूम हुआ है कि तुनिष्च राजा हो जाएगा और इस्राइल का राज तेरे हाथ में स्थिर होगा। अब मुझे से यहवा की शपत खा कि मैं तेरे वंश को तेरे पीछे नाश न करूँगा और तेरे पिता के घराने में से तेरा नाम मिटा न डालूँग तब दाओद ने शाओल से ऐसी ही शपत खाई तब शाओल अपने घर चला गया और दाओद अपने जनों समेत गड़ों में चला गया। शम्वेल भवशवक्ता की पहली पुस्तक अध्याय 25 और शम्वेल मर गया और समस्त इस्राइलियों ने इकटे होकर उसके लिए छाती पीटी और उसके घर ही में जो रामा में था उसको मिट्टी दी तब दाओद उठकर पारान जंगल को चला गया। मावन में एक पुरुष रहता था जिसका माल करमेल में था और वह पुरुष बहुत बड़ा था और उसके तीन हजार भेडे और एक हजार बक्रिया थी और वह अपनी भेडों का उन कतर रहा था। उस पुरुष का नाम नाबाल और उसकी पत्नी का नाम अभिगेल था। स्त्री तो बुद्धिमान और रूपवती थी। परंतु पुरुष कठोर और बुरे-बुरे काम करने वाला था। वह तो काले बोन्शी था। जब दाउद ने जंगल में समाचार पाया कि नाबाल अपनी भेडों का उन कतर रहा है तब दाउद ने दस जवानों को वहां भेज दिया। और दाउद ने उन जवानों से कहा कि करमेल में नाबास के पास जाकर कहो और मेरे और से उसका कुशलक्षेम पूछो और उससे यो कहो कि तू चिरंजीव रहे तेरा कल्यान हो और तेरा घराना कल्यान से रहे और जो कुछ तेरा है वह कल्यान से रहे। मैंने सुना है कि तु जो उनकतर रहा है, तेरे चरवा है, हम लोगों के पास रहे, और न तो हमने उनकी कुछ हानी की, और न उनका कुछ खोया गया। अपने जवानों से यह बात पूछ ले और वे तुझको बताएंगे, सो इन जवानों पर तेरे अनुगरह की दुरुष्टी हो, हम तो आनंद के समय में आये है, इसलिए जो कुछ तेरे हाथ लगे, वह अपने दासो और अपने बेटे दाउद को दे। ऐसे ऐसी बातें दाउद के जवान चाकर उसके नाम से नाबाल को सुना कर चुप रहे। नाबाल ने दाउद के जनों को उत्तर दे कर उनसे कहा, दाउद कोन है, इशे का पुत्र कोन है, आजकल बहुत से दास अपने अपने स्वामी के पास से भाग जाते हैं, क्या, मैं अ तब दाउद के जवानों ने लटकर अपना मार गलिया और लटकर उसको ये सब बाते जो कित्यों सुना दी। सेवक ने नावाल की पत्नी अभिगेल को बताया कि दाउद ने जंगल से हमारे स्वामी को आशिर्वाद देने के लिए दूत भेजे थे और उसने उन्हें ललकार दिया परन्तु वे मनुश्र हमसे बहुत अच्छा बरताव रखते थे और जब तक हम मैदान में रहते हुए उनके पास आया जाया करते थे तब तक न तो हमारे कुछ हाने हुई और न हमारा कुछ खोया गया जब तक हम उनके साथ भेडबकरिया चराते रहे तब तक वे रात दिन हमारी आढ़ बने रहे इसलिए अब सोच विचार कर कि क्या करना चाहिए क्योंकि उन्होंने हमारे स् उसके समस्त घराने की हानी ठानी होगी। वह तो ऐसा दुष्ट है कि उससे कोई बोल भी नहीं सकता। तब अभीगेल ने फूर्ती से दो सो रूटी और दो कुपी दाखमधु और पाँच भेडियों का मास और पाँच सना भुना हुआ अनाज और एक सो गुच्छे किश्मिश और अंजिरों की दो सो टिक्या लेकर गद्धों पर लदवाई। और उसने अपने जवानों से कहा तुम मेरे आगे आगे चलो मैं तुम्हारे पीछे पीछे आती हूँ परंतु उसने अपने पती नाबाल से कुछ न कहा। वह गद्धे पर चड़ी हुई पहाड की आड में उत्री जाती थी और दाउद अपने जनों समेत उसके सामने उत्रा आता था और वह उनको मिली। दाउद ने तो सोचा कि मैंने जो जंगल में उसके सब माल के इसी रक्षा की उसका कुछ भी नवखोया यहां निसंदेह व्यर्थव हुआ क्योंकि उसने भलाई के बदले मुझ से बुराई की हैं। यदि बिहान को उजयाला होने तक उस चन के समस्त लोगों में से एक लड़के को भी मैं जिविच छोड़ू तो परमिश्वर मेरे सब शत्रों से ऐसा ही करें। बरन इससे भी अधिक करें। दाउद को देख अभिगेल फूर्ती करके गद्धे पर से उतर पड़ी और दाउद के सनमुख मुह के बल भूमी पर गिरकर दंडवत किया। फिर वहां उसके पाव पर गिरके कहने लगी है मेरे प्रभू यह अपराद मेरे ही सिर पर हो। तेरी दासी तुछ से कुछ कहना चाहती है और तु अपनी दासी की बातों को सुन ले। मेरा प्रभू उस तुष्ट नाबाल पर चित्त न लगाए। क्योंकि जैसा उसका नाम है वैसा ही वह आप है। उसका नाम तो नाबाल है और सचमुझ उसमें मुढता पाई जाती है। परंतु मुझ तेरी दासी ने अपने प्रभू के जवानों को जिन्हें तुने भेजा था न देखा था। और अब है मेरे प्रभू यहवा के जीवन की शपत और तेरे जीवन की शपत कि यहवा ने जो तुझे खून से और अपने हाथ के द्वारा अपना पल्टा लेने से रोक रखा है। इसलिए अब अब यह भेट जो तेरी दासी अपने प्रभू के पास लाई है, उन जवानों को दी जाए जो मेरे प्रभू के साथ चलते हैं, अपने दासी का अपराध चमा कर, क्योंकि यहोवा निश्चे मेरे प्रभू का घर बसाएगा और स्थिर करेगा, इसलिए कि मेरा प्रभू से लड़ता है, और जन्म भर तुझ में कोई बुराई नहीं पाई जाएगी, और यदि पी एक मनुष्य तेरा पीछा करने और तेरे प्रान का ग्रहक होने को उठता है, तो भी मेरे प्रभू का प्रान तेरे परमिश्वर यहोवा की जिवन रुपी गठ्री में बंधा रह और तेरे शत्रों के प्राणों को वह मानों गोफन में रखकर फेंक देगा, इसलिए जब यहोवा मेरे प्रभू के लिए यह समस्त भलाई करेगा, जो उसने तेरे विश्य में कही है, और तुझे इस्राल पर प्रधान करके ठहराएगा, तब तुझे इस कारण पच्टान न होगा, वा मेरे प्रभू का रधय पीडित न होगा, कि तुने अकारन खुन किया, और मेरे प्रभू ने अपना पल्टा आप लिया है, फिर जब यहोवा मेरे प्रभू से भलाई करे, तब अपनी दासी को स्मरन करना, दाउद ने अभिगेल से कहा, इस्राल का यहोवा धन्य है, जिसने आज के दिन मुझसे भेट करने के लिए तुझे भेजा है, और तेरा विवेक धन्य है, और तु आप भी धन्य है, कि तुने मुझे आज के दिन खुन करने और अपना पल्टा आप लेने से रोक लिया है, क्योंकि सच्मुच इस्राल का तो निसंदेह बीहान को उजियाला होने तक नाबाल का कोई लड़का भी न बचता। तब दाउद ने उसे ग्रहन किया जो वह उसके लिए लाई थी। फिर उससे उसने कहा अपने घर कुशल से जब। सुन मैंने तेरी बात मानी है और तेरी बिंती ग्रहन कर ली है। तब अबिगेल नाबाल के पास लवड गई और क्या देखती है कि वह घर में राजा किसी जेवनार कर रहा है और नाबाल का मन मगन है और वह नशे में अतिच्चूर हो गया है। इसलिए उसने भोर के उजियाले होने से पहले उससे कुछ भी न कहा। बिहान को जब नाबाल क नशा उतर गया तब उसकी पत्नी ने उसे कुल हाल सुना दिया। तब उसके मन का हैयाव जाता रहा और वह पत्थर सा सुन हो गया। और दस दिन के पशचात यहोवा ने नाबाल को ऐसा मारा कि वहो मर गया। नाबाल के मरने का हाल सुनकर दाउद ने कहा धन्य है यहोवा जिसने नाबाल के साथ मेरी नामधराई का मुकदमा लड़कर अपने दास को बुराई से रोक रखा और यहोवा ने नाबाल की बुराई को उसी के सिर्व पर लाद दिया है तब दाउद ने लोगों को अबिगे तो जब दाओद के सेवक करमेल को अविगेल के पास पहुँचे तब उस से कहने लगे किदाओद में हमें तेरे पास इसलिए भेजा है कि तू उसकी पत्नी बने तब वह उठी और मुह के बल भूमी पर गिरकर दंडवत करके कहने लगी, तेरी दासी अपने प्रभु के सेवकों के चरंध होने के लिए लाउंडी बने, तब अभी गेल फूर्ती से उठी और गधे पर चड़ी और उसकी पांच सहेलिया उसके पीछे-पीछे हो ली, और वहाँ दाउद के दोतों के पीछे-पीछे गई और उसकी पत्न परन्तु शावुल ने अपनी बेटी दाउद की पत्नी मीकल को लैश के पुत्र गल्लिमवासी पलती को दे दिया था। पलिष्टी शावुल और उसके पुत्रों के पीछे लगे रहे, और पलिष्टियों ने शावुल के पुत्र योनातन अभिनादाब मलकिश को मार डाला, और शावुल के साथ घमासान युद्ध हो रहा था, और धनूर धारियों ने उसे जा लिया, और वहाँ उनके कारण अत्यंत व्याकुल हो गया। तब शावुल ने अपने हतियार ढोने वाले से कहा, अपनी तलवार खीच कर मुझे भोगते। ऐसा नहों कि वे खतना रहित लोग आकर मुझे भोगते और मेरी ठटा करे। परंतु उसके हतियार ढोने वाले ने अत्यंत भय खाकर ऐसा करने से इनकार किया। तब शावुल अपनी तलवार खड़ी करके उस पर किर पड़ा। यह देखकर कि शावुल मर गया। उसका हतियार ढोने वाला भी अपनी तलवार पर आप गिरकर उसके साथ मर गया। यो शा कर कि इस्राइली पुरुष भाग गये और शावल और उसके पुत्र मर गये उस तरह की परली और वाले और यर्दन के पार रहने वाले भी इस्राइली मनुश्र अपने अपने नगरों को छोड़ कर भाग गये और पलिष्टी आकर उनमें रहने लगे दूसरे दिन जब पलिष्टी मारे हों के माल को लूटने आए तब उनको शावल और उसके तीनों पुत्र गिल्बो पहाड पर पड़े होए मिले तब उन्होंने शावल का सीरकाट